नमस्कार बच्चों, कैसे आप सब? बच्चों, इसके पूर्व के वीडियो लेक्चर में हमने साझेदारी फर्म के विघटन के समय कैसे लेखा पुस्तकें बनाई जाती हैं यह जाना। फिर उसी में हमने अगर कोई साझेदार दिवालिया हो जाता है तो विघटन के लेखे कैसे बनाए जाते हैं यह भी जाना। आज हम यदि सभी साझेदार दिवालिया हो जाते हैं तो फर्म के लेखे कैसे बनाए जाएंगे, यह आज हम समझने वाले हैं। तो बच्चों, जब किसी साझेदारी फर्म के सभी साझेदार दिवालिया हो जाते हैं तो हम जानते हैं भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 के अनुसार फर्म का अनिवार्य विघटन हो जाता है और फर्म की सभी संपत्तियों को बेचकर उसके दायित्वों का भुगतान कर दिया जाता है। लेकिन प्रायः देखा गया है कि जब सभी साझेदार दिवालिया हो जाते हैं तो लेनदारों का पूर्ण भुगतान नहीं हो पाता है और ऐसी स्थिति में उन्हें कुछ अंश ही प्राप्त हो पाता है। अब जब उन्हें कुछ अंश मिलता है और सभी साझेदार दिवालिया हो गए हैं, उनकी निजी संपत्तियों से भी इतनी राशि प्राप्त नहीं होती है कि सभी लेनदारों का भुगतान किया जा सके, तब प्रश्न उत्पन्न होता है कि लेनदारों का भुगतान कैसे होगा। तो स्वाभाविक है कि लेनदारों का पूरा भुगतान नहीं हो पाएगा, उन्हें कुछ अंश ही मिल पाता है। तो ऐसी स्थिति में जो साझेदारों की पूंजी की कमी है उसको कैसे पूरा किया जाएगा, यह हम जानने वाले हैं। और इसके संबंध में लेखे कैसे बनाए जाते हैं, इस संबंध में तीन विधियां प्रचलन में हैं। ठीक है, ये तीन विधियां कौन-कौन सी हैं वो इस प्रकार से है। प्रथम विधि, जब लेनदार खाता और कमी खाता बनाकर लेखे तैयार किए जाते हैं, अर्थात हम जैसे पहले लेखे बनाते थे, अब उसमें लेनदारों का खाता अलग से बनाएंगे और जो पूंजी की कमी है या जो कमी रह गई है भुगतान करने में, उस कमी का खाता भी बनाया जाएगा। दूसरी विधि है कि बिना लेनदारों के खाते और कमी खाते के लेखे बनाना, अर्थात ना तो लेनदारों का खाता बनाया जाएगा ना ही कमी का खाता बनाया जाएगा। तो बाकी जो पहले हम लेखे बनाते थे, अर्थात पहले हम वसूली खाता बनाते थे, साझेदारों के पूंजी खाते बनाते थे और बैंक खाता बनाते थे, उसी विधि में हम, हम सभी लेखे बनाएंगे। तो स्पष्टता है कि प्रथम विधि में क्या किया जाता है, लेनदार खाता और कमी खाता बनाया जाता है। दूसरी विधि में लेनदार खाता और कमी खाता नहीं बनाया जाता है, सीधे वसूली खाते में ही सभी लेखे कर लिए जाते हैं और दायित्वों का भुगतान कर दिया जाता है और जो कमी होती है उसको कमी खाते में न लिखकर सीधे पूंजी खाते से समायोजित कर दिया जाता है।
अब जो तीसरी विधि है कि लेनदारों का खाता बनाया जाता है और जो पूंजी खाते की कमी है उसकी बाकियाँ जो हैं उसको लाभ हानि खाते में हस्तांतरित कर दिया जाता है और फिर लेखे बनाए जाते हैं। तो बच्चों, हम इन तीनों विधियों को एक उदाहरण के माध्यम से हल करेंगे। तो उदाहरण बच्चों इस प्रकार से है कि अजय और विजय बराबर के साझेदार हैं, उनका चिट्ठा निम्न प्रकार था। दायित्व पक्ष में लिखा है अजय की पूंजी बारह हजार और लेनदार है अठहत्तर हजार, और संपत्ति पक्ष में मशीनरी दी गई है, फर्नीचर है, देनदार है, स्कंद है और बैंक शेष है। और अजय का आहरण है, अर्थ सॉरी विजय का आहरण है, विजय का आहरण का अर्थ है कि उसका डेबिट शेष है, पूंजी खाते का डेबिट शेष दिया गया है चौबीस हजार। इस प्रकार से दोनों पक्षों का योग दिया गया है नब्बे हजार। अब संपत्तियों से निम्न राशियाँ वसूल हुई हैं, स्कंद से सात हजार, फर्नीचर से चार हजार, देनदार से दस हजार और मशीनरी से चौदह हजार, अर्थात कुल मिलाकर ये हो जाते हैं पैंतीस हजार रुपये। संपत्तियों को बेचकर हमको पैंतीस हजार रुपये नगद प्राप्त हो गए हैं। वसूली और वितरण व्यय जो है वो तीन हजार रुपये हुए हैं। अजय की निजी संपत्ति उसके निजी ऋणों के भुगतान के लिए पर्याप्त नहीं थी, अर्थात अजय जो था उसकी जो निजी संपत्तियां थी उससे वह कुछ भी भुगतान नहीं कर सका, अर्थात उसके निजी ऋण ही नहीं चुका पा रहा है तो फर्म के ऋणों के लिए चुक-, चुकता करने के लिए वह कोई राशि नहीं लेके आएगा। जबकि विजय की जो निजी संपत्ति है वह अपने निजी दायित्वों भुगतान करने के बाद उसका एक हजार रुपये का आधिक्य बच जाता है, जो किसको प्राप्त हो जाएगा, इस फर्म को प्राप्त हो जाएगा। आपको वसूली खाता बनाना है, बैंक खाता बनाना है, लाभ हानि खाता बनाना है, लेनदारों का खाता बनाना है। देखिए बच्चों, यहाँ पर कहा गया है लेनदारों का खाता बनाना है, तो लेनदारों का खाता बनाने का क्या अर्थ है कि प्रथम विधि का उपयोग आपको करना है। तो प्रथम विधि के अनुसार क्या होगा कि लेनदारों का खाता बनाया जाएगा और यहाँ लाभ हानि खाता लिखा है, ठीक है, तो इसको हम कमी खाता भी कह सकते हैं, क्योंकि या तो कमी खाता बनाया जाता है या लाभ हानि खाता बनाया जाता है, ठीक है। तो बच्चों हम लाभ हानि खाते की जगह कमी खाता बनाएंगे और प्रकट कीजिए कि लेनदारों को रुपए में क्या मिला। तो बच्चों सवाल को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले बनाया जाएगा वसूली खाता। ध्यान रखिएगा बच्चों, अब सभी साझेदार जो हैं दिवालिया हो चुके हैं और जब सभी साझेदार दिवालिया हो जाते हैं तब सवाल को हम इन तीन विधियों में से एक से हल करते हैं और इस सवाल को हम प्रथम विधि से पहले हल कर रहे हैं। लेनदारों का खाता बनाएंगे और कमी खाता बनाएंगे, और जब लेनदारों का खाता बनाया जाएगा तो अब लेनदारों को हम वसूली खाते में नहीं ले जाएंगे, ठीक है।
अर्थात ये जो लेनदार हैं, पहले हम कहाँ ले जाते थे? वसूली खाते में हस्तांतरित करते थे। लेकिन जब सभी साझेदार दिवालिया हो गए हैं तो अब लेनदारों को हम वसूली खाते में हस्तांतरित नहीं करेंगे, जब हम लेनदारों का खाता अलग से बना रहे हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं वसूली खाता, रियलाइजेशन अकाउंट। रियलाइजेशन अकाउंट के डेबिट में सभी संपत्तियों को लिख दिया जाएगा। संपत्तियां कौन कौन सी थी? मशीनरी, फर्नीचर, देनदार, स्कंद। बैंक से इसको नहीं लिखा जाएगा, तो इन चार संपत्तियों को हम डेबिट में लिख देते हैं। टू मशीनरी अकाउंट उनतीस हजार पाँच सौ, टू फर्नीचर अकाउंट आठ हजार, टू डेटर्स अकाउंट दस हजार, टू स्टॉक अकाउंट बारह हजार पाँच सौ। अब जो हम दायित्व होते थे क्रेडिट में लेके आते थे, लेकिन इस सवाल में हम क्रेडिटर्स का अकाउंट अलग से बनाएंगे, तो दायित्वों को यहाँ क्रेडिट पक्ष में हस्तांतरित नहीं करेंगे। इन संपत्तियों को बेच दिया गया है और बेचने से हमको स्कंद से सात हजार, फर्नीचर से चार हजार, देनदारों से दस हजार और मशीनरी से चौदह हजार प्राप्त हुए, अर्थात कुल मिला के पैंतीस हजार हमको प्राप्त हुए हैं। तो हम वसूली खाते के क्रेडिट में लिख देंगे बाय कैश अकाउंट, कितना? पैंतीस हजार रुपये। इसके बाद इस सब वसूली करने में हमारे तीन हजार रुपये के खर्चे हो गए हैं, तो इनका भुगतान कर देंगे to cash account realisation expenses, और तीन हजार का हमने भुगतान कर दिया। बच्चों, इसके बाद हम दोनों पक्षों का योग लगा लेंगे और जो भी अंतर की राशि होगी वह लाभ हानि की राशि होगी, जो साझेदार अपने लाभालाभ अनुपात में बांट लेंगे। यहाँ पर डेबिट पक्ष का योग अधिक है जो कि तिरसठ हजार है, तो अंतर की राशि को क्रेडिट पक्ष में लिख दिया जाएगा। तो योग लगा लिया हमने और अंतर की राशि निकाल ली जो कि निकल के आ रही है अट्ठाईस हजार रुपये, और यह अजय और विजय के बीच लाभालाभ अनुपात अर्थात बराबर अनुपात में बट जाएगी। तो चौदह हजार अजय को वहन करने पड़ेंगे हानि के और चौदह हजार विजय को वहन करने पड़ेंगे। कुल हानि अट्ठाईस हजार की है। ठीक है, अब आगे हमको बनाना पड़ेगा क्रेडिटर्स अकाउंट। बच्चों, जब हम क्रेडिटर्स अकाउंट बनाएंगे, हमें पता है कि हम पूरे क्रेडिटर्स का भुगतान नहीं कर पा रहे हैं, तो पहले हम बैंक खाता बनाएंगे। क्रेडिटर्स से क्या पहले क्या बनाएंगे हम? बैंक खाता, ये अर्थात कैश अकाउंट। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर चूंकि सभी साझेदार दिवालिया हो गए हैं, इसीलिए हम बैंक का पैसा कैश में रख लेंगे, कैश रख लेंगे। ठीक है, और कैश से हम पेमेंट करते जाएंगे। तो बच्चों, हम बनाएंगे पहले कैश अकाउंट और कैश में जितना भी बैलेंस बचेगा उससे हम दायित्वों का भुगतान कर देंगे। अगर कैश नहीं होगी तो दायित्वों का भुगतान भी नहीं होगा। ठीक है, और अगर कैश होगी तो जितनी कैश होगी उतने दायित्वों का भुगतान होगा, और दायित्व भुगतान के बाद अगर कैश बच जाती है तो साझेदार बांट लेंगे।
ठीक है, तो पहले हम कैश अकाउंट बना लेते हैं। कैश अकाउंट का जो बैंक शेष है उसे हम कैश में लिख लेंगे, टू बैंक अकाउंट छः हज़ार का हमारा बैंक बैलेंस था जो हमने कैश कर लिया। इसके बाद हमें मालूम है कि हमने संपत्तियों को बेचा और वसूली के पैंतीस हज़ार रुपये प्राप्त हुए थे, तो प्राप्ति को हम डेबिट पक्ष में लिखते हैं टू रियलाइजेशन अकाउंट पैंतीस हज़ार, और वसूली व्यय तीन हज़ार रुपये चुकाए थे तो हम क्रेडिट में लिख देते हैं बाय रियलाइजेशन अकाउंट तीन हज़ार रुपये। इसके अलावा आपको पता है कि जो अजय और विजय हैं ये दिवालिया हो गए हैं और इनसे कुछ भी प्राप्त नहीं हो सका है, लेकिन विजय से हमको कितने एक हज़ार रुपये प्राप्त हुए थे, तो इस प्राप्ति को हम यहाँ पर लिख देंगे टू विजय कैपिटल अकाउंट एक हज़ार रुपये से उसने दिए हैं तो हमने ले लिए खुशी खुशी। अब हम दोनों पक्षों का योग लगा लेंगे, ठीक है, और योग लगाने पर डेबिट पक्ष का योग अधिक आएगा, बयालीस हज़ार अधिक योग आ रहा है और इस तरफ का तीन हज़ार है, तो अंतर की राशि जो उनतालीस हज़ार है वह किसको दे दी जाएगी, क्रेडिटर्स को दे दी जाएगी, क्योंकि क्रेडिटर्स का हमको पेमेंट करना है। क्रेडिटर्स तो अठहत्तर हज़ार के हैं, उसमें से मात्र जितना यहाँ कैश बचेगा उतने का हम पेमेंट कर देंगे। तो लिख देते हैं बाय क्रेडिटर्स अकाउंट, अंतर की राशि है उनतालीस हज़ार रुपये। इस उनतालीस हज़ार को हम अब क्रेडिटर्स अकाउंट में लिख देंगे। तो बच्चों अब बना लेते हैं हम क्रेडिटर्स अकाउंट। क्रेडिटर्स अकाउंट का शेष क्रेडिट शेष होता है, लिख दिया हमने बाय बैलेंस बीडी अठहत्तर हज़ार। इस अठहत्तर हज़ार में से हमने जो है उनतालीस हज़ार का पेमेंट कर दिया है टू कैश अकाउंट उनतालीस हज़ार, और अंतर की राशि क्या हो गई, कमी है, ठीक है, तो लिख देंगे टू डिफिशियंसी अकाउंट। तो अंतर की राशि निकाल लेते हैं और लिख देंगे कहां पर, डेबिट पक्ष में टू डिफिशियंसी अकाउंट। यहां पर आप to profit and loss account भी लिख सकते हैं, लेकिन ज्यादा प्रचलन में क्या है, टू डिफिशियंसी अकाउंट। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है टू डिफिशियंसी अकाउंट उनतालीस हजार रुपये। इस उनतालीस हजार की जो डिफिशियंसी है, जो कमी है, यह कौन वहन करेगा, ठीक है, ए सॉरी अजय और विजय दो साझेदार हैं, ठीक है, तो ये जो कमी है ये अजय और विजय को नहीं चुकाने पड़े, तो एक प्रकार से उनके लिए यह क्या है, लाभ की तरह है, उनको नहीं चुकाने पड़ रहे हैं, ठीक है। तो हम बना लेते हैं आगे अब डिफिशियंसी अकाउंट, ठीक है। डिफिशियंसी अकाउंट कहाँ से लेके आ रहे हैं हम, क्रेडिटर्स अकाउंट के। क्रेडिटर्स अकाउंट के कहाँ लिखा है, डेबिट में लिखा है, तो डिफिशियंसी अकाउंट में कहाँ जाएगा, यह क्रेडिट में जाएगा। क्या लिखा जाएगा, बाय क्रेडिटर्स अकाउंट उनतालीस हजार। इस उनतालीस हजार की राशि को अजय और विजय के बीच उनके लाभालाभ अनुपात में बांट के लिख दिया जाएगा। तो लिख देते हैं to partners capital account Ajay और विजय, और इनके बीच उन्नीस हज़ार पाँच सौ और उन्नीस हज़ार पाँच सौ, उनतालीस हज़ार को हमने दो भागों में बांट लिया, जो कि बराबर बराबर बांटा गया है, क्योंकि उनके बीच बराबर बराबर लाभ हानि बांटा जाता है।
ठीक है, तो इस प्रकार से हमारा डिफिशियंसी अकाउंट बनकर तैयार हो जाता है। बच्चों इसके बाद हम बनाएंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। तो आप बच्चों जानते हैं कैपिटल अकाउंट का जो शेष दिया गया होगा उस चीज को हम यहाँ लिख लेते हैं। तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट का अजय का तो कौन सा शेष है, दायित्व में लिखा है अर्थात क्रेडिट शेष है, लेकिन विजय का डेबिट शेष है। तो अजय के शेष को हम क्रेडिट में और विजय के शेष को हम डेबिट में लिख देंगे। तो लिख देते हैं बच्चों हम by balance C D Ajay, C D Ajay का कितना है, तो sorry by balance B D बारह हजार अजय का शेष है और विजय का तो डेबिट शेष है, डेबिट में लिख दिया। क्या लिख दिया हमने, टू बैलेंस बी डी विजय का कितना है चौबीस हजार रुपये। इसके बाद बच्चों अब चिट्ठे में किसी प्रकार का कोई संचय नहीं था, अगर होता तो उसको हम क्रेडिट में लिख देते, ऐसी कोई मद नहीं है। इसके बाद जो वसूली खाते की हानि हुई थी उसको हम डेबिट में लिख देंगे टू रियलाइजेशन अकाउंट। कितने की हानि हुई थी, चौदह हजार अजय के लिए और चौदह हजार विजय के लिए। ठीक है, इसके बाद जो डिफिशियंसी आई थी उसको भी लिख देंगे, कहाँ लिख देंगे, क्रेडिट पक्ष में लिख देंगे। ठीक है, और एक मद और लिखी जाएगी। ठीक है, यहाँ बाय कैश क्यों आया है, क्योंकि ये जो विजय है, ये जो विजय है ये एक हजार रुपये नगद लेके आया था। ठीक है, कितने लेके आया था, एक हजार रुपये वह नगद लेके आएगा। तो विजय, विजय के कैपिटल अकाउंट में इसे को क्रेडिट पक्ष में लिख दिया जाएगा। तो लिख देते हैं to sorry by cash account और विजय के कॉलम में एक हजार रुपये। इसके बाद जो डिफिशियंसी है उसको लिख देंगे, कितने कितने की है, उन्नीस हजार पाँच सौ, उन्नीस हजार पाँच सौ। ठीक है, इसके बाद हम दोनों पक्षों का योग लगा देते हैं। ठीक है, तो आप यहाँ जब योग लगाएंगे तो क्या पा रहे हैं, विजय का, ठीक है, विजय का डेबिट पक्ष का योग अधिक है, वहीं अजय का क्रेडिट पक्ष का योग अधिक है। तो लगा देते हैं हम योग, पहले विजय का डेबिट में लिख देते हैं और अजय का क्रेडिट में लिख देते हैं। अंतर की राशि जो है उनको हमको बराबर करना है। तो विजय के क्रेडिट पक्ष में जो राशि कम है वह किससे ले ली जाएगी, अजय से ले ली जाएगी, क्योंकि अजय का क्रेडिट से सत लिख दिया जाएगा यहाँ पर कितना, बाय अजय कैपिटल अकाउंट, जो भी अंतर की राशि होगी वह लिख दी जाएगी। और अंतर की राशि निकल के आ रही है सत्रह हजार पाँच सौ। ये सत्रह हजार पाँच सौ ठीक है किससे लिए गए हैं, अजय से लिए गए हैं। इसकी विपरीत प्रविष्टि करनी पड़ेगी, कहाँ लिखनी पड़ेगी, debit side to Vijay capital account, और राशि कहाँ लिखेंगे, अजय के कॉलम में सत्रह हजार पाँच सौ। और देखिएगा यहाँ सत्रह हजार पाँच सौ हम यहाँ से उठा के लाए थे, लेकिन यहाँ पर सत्रह हजार पाँच सौ लिखते ही अजय के डेबिट क्रेडिट का योग बराबर हो जाता है। ठीक है, देखिए अपने आप बराबर हो गया। यहाँ पर आपको कुछ भी बराबर करने की आवश्यकता नहीं हुई। आप चाहें तो अंतर की राशि निकाल के बराबर कर सकते थे, लेकिन जो अजय की पूंजी की कमी थी, सॉरी जो विजय की पूंजी की कमी थी उसे अजय ने पूरा किया है, तो अजय के पूंजी खाते से राशि निकाल के हमने विजय के खाते में डाल दी। ठीक है, तो इस प्रकार से पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनके तैयार हो जाता है। बच्चों ये तो प्रथम विधि थी। ठीक है, यदि इसी सवाल को कहा जाता कि आप आवश्यक खाते बनाइए और लेनदारों खाता बनाने की आवश्यकता नहीं है, तब ऐसी स्थिति में आप जो वसूली खाता बनाते वह पुरानी रीति से बनाते, अर्थात क्या करते, सभी संपत्तियों को डेबिट में और सभी दायित्वों को क्रेडिट में लिख दिया जाता और किसी प्रकार का कोई कमी खाता बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। तो देखते हैं कैसे करते, बना लेते हैं हम रियलाइजेशन अकाउंट दूसरी विधि से। कैसे बनाएंगे, सबसे पहले सभी संपत्तियों को डेबिट में लिख दिया जाएगा। ठीक है, ये डेबिट में हम लिखते जा रहे हैं। पहले बच्चों हम लिख चुके हैं तो आपको पता है कि कितनी राशि थी, मशीनरी, फर्नीचर, डेटर्स और स्टॉक। और पिछले बार हमने यहाँ पर क्रेडिटर्स नहीं लिखा था, लेकिन इस बार हम चूंकि क्रेडिटर्स अकाउंट अलग से नहीं बना रहे हैं तो क्या करना होगा आपको, क्रेडिटर्स की राशि को क्रेडिट में लिख देंगे बाय क्रेडिटर्स अकाउंट अठहत्तर हजार। इसके बाद इन संपत्तियों को बेचने से हमको पैंतीस हजार रुपये प्राप्त हुए थे, तो लिख देंगे by cash account assets realise कितने का, पैंतीस हजार का। और इस वसूली पर हमारे तीन हजार रुपये का खर्चा हुआ था, तो हम डेबिट में लिख देंगे टू कैश अकाउंट तीन हजार रुपये। इसके बाद आपको दोनों पक्षों का योग लगा लेना है। ठीक है, ठीक है, क्या कर लेना है आपको, दोनों पक्षों का योग लगा लेना है। लेकिन आप बच्चों जानते हो कि जब आप योग लगाओगे तो आपको क्रेडिटर्स का पेमेंट भी करना होगा। और क्रेडिटर्स का योग कैसे, का पेमेंट कैसे होगा, पहले हमें यह निकालना होगा कि हम क्रेडिटर्स को कितना कैश दे सकते हैं और क्रेडिटर्स को कितना कैश दे सकते हैं यह कैश अकाउंट बना के ही पता चलेगा। तो हम बना लेंगे पहले कैश अकाउंट। तो बना लेते हैं कैश अकाउंट। आपको पता है कि कैश का शेष जो था बैंक में छः हज़ार था, लिख दिया हमने। वसूली हमारी पैंतीस हज़ार की हुई थी, इस पर हमने तीन हज़ार रुपये का पेमेंट किया था, एक हज़ार हमको विजय से प्राप्त हो गए थे और जो अंतर की राशि थी वह थी कितनी, उनतालीस हज़ार। और जो हमने क्या कर दिए थे, क्रेडिटर्स को पेमेंट कर दिए थे। लेकिन इस बार हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्या लिखेंगे, बाय रियलाइजेशन अकाउंट लिखेंगे, क्योंकि इस राशि को हम रियलाइजेशन अकाउंट में लेके जा रहे हैं। तो लिख देंगे यहाँ पर हम बाय रियलाइजेशन अकाउंट, क्रेडिटर्स को पेमेंट किया गया है कितने का, उनतालीस हजार का। तो यहाँ लिख देते हैं To cash account creditors उनतालीस हजार। अब जब हमने क्रेडिटर्स को पेमेंट कर दिया है तो अब हम इसका योग लगा सकते हैं, तो लगा देते हैं हम योग दोनों पक्षों का। तो यहाँ पर अब आ रहा है क्रेडिट पक्ष का योग अधिक आ रहा है, कितना आ रहा है एक लाख तीन हजार, और अंतर की राशि को हम डेबिट साइड में लिख देंगे। किसके नाम से? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट के नाम से लिखा जाएगा, जो कि अंतर की राशि आती है ग्यारह हजार। इस ग्यारह हजार को अजय और विजय के बीच उनके लाभालाभ अर्थात बराबर अनुपात में बांट लिया जाएगा, क्योंकि इस सवाल में अनुपात नहीं दिया गया है तो सिंपल है कि साझेदारी संलेख के अभाव में बराबर अनुपात में लाभ बांटा जाता है। तो निकल आता है पाँच हजार पाँच सौ और पाँच हजार पाँच सौ। इस प्रकार से हमारा रियलाइजेशन अकाउंट बनके तैयार हो जाता है। कैश अकाउंट तो हम पहले ही बना चुके हैं। इससे पूर्व के सवालों में हम कैश अकाउंट बाद में बनाते थे, लेकिन जब सभी साझेदार दिवालिया हो जाते हैं तो कैश पहले लगाना पड़ता है कि हमारे पास कैश।
अन्य वीडियो में करेंगे, ठीक है। वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, ठीक है। तो आप ये सवाल समाप्त हो जाता है। आशा है बच्चों ये सवाल आपको समझ में आया होगा और आप समझ गए होंगे कि जब सभी साझेदार दिवालिया हो जाते हैं तो तीन विधियों से लेखे किए जाते हैं, ठीक है, जिनमें से हमने दो विधियों के हल करके भी देख लिया है। धन्यवाद।